हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra NEET information और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, सोशल मीडिया पर इस तरह की काफ़ी सारी अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि CBSE का 10th के बचे हुए सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं होगा, इसको नाइन्थ और इलेवेंथ की तरह इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स पर ही इनका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। और CBSE के पास भी क्लास 10th की एग्जाम को लेकर काफ़ी सारी क्वेरीज आ रही थी। इन सबको देखते हुए CBSE ने 29 अप्रैल 2020 को एक प्रेस रिलीज किया है, जिसमें दोबारा से क्लेरिफाई किया है कि क्लास 10th के बाकी बचे हुए सब्जेक्ट जो 1/4/2020 के प्रेस रिलीज में बताए गए हैं, उनकी एग्जाम CBSE द्वारा ली जाएगी और स्टूडेंट को 10 दिन का टाइम दिया जाएगा, मतलब कि एग्जाम डेट से 10 दिन पहले ही इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अभी सभी स्थिति 1/4/2020 के प्रेस रिलीज में बताए अनुसार ही हैं, इसमें कोई चेंजिंग नहीं है। इसमें आगे लिखा है कि क्लास 10th और 12th के बचे हुए सब्जेक्ट जो प्रेस रिलीज में मेंशन्ड हैं, उनकी एग्जाम सामान्य स्थिति होने के बाद और लॉकडाउन खत्म होने के बाद कंडक्ट करवाई जाएगी। तो दोस्तों, अभी ये क्लियर हो चुका है कि 10th और 12th का बाकी बचे हुए 29 सब्जेक्ट द्वारा 29 सब्जेक्ट का एग्जाम CBSE द्वारा लिया जाएगा। जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं वो गलत हैं। इसकी एग्जाम डेट के बारे में जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।